नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं Uksssc Cracker में। तो आज हम बात करेंगे जो कनिष्ठ सहायक का एग्ज़ाम हुआ था क्लर्क का, तो उसमें क्या मेरिट लिस्ट होने वाली है और साथ में जानेंगे कि किन किन पदों में आपको टाइपिंग टेस्ट देना होगा और जो रिजल्ट है वो कब तक जारी होगा। ठीक है, सबसे पहले देख लेते हैं कुल जो पद थे आपके 746 पद थे, इसमें बाद में कुछ पद आपके बढ़ा दिए गए थे, तो टोटल जो पद थे आपके 775 के आसपास आपके हो गए थे। ठीक है, तो जनवरी में एक नोटिफिकेशन अभी आया था जिसमें आयोग ने कुछ विभागों में जो है पद आपके बढ़ा दिए थे। तो किन किन पदों में आपको टाइपिंग टेस्ट देना होगा और किन में नहीं देना होगा ये मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, सबसे पहले जान लेते हैं कि टोटल जो हमारे कनिष्ठ, ठीक है, डाटा एंट्री ऑपरेटर और कनिष्ठ सहायक, कनिष्ठ सहायक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर, ठीक है, कुल पद आपके 431 पद थे। ठीक है, इनमें आपका क्या रहेगा, टाइपिंग टेस्ट रहेगा। तो टाइपिंग टेस्ट के लिए क्या होता है, चार गुना, ठीक है, चार गुना अभ्यर्थी आपके सेलेक्ट होते हैं। तो जो मेरिट लिस्ट है वो काफ़ी कम रहेगी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बच्चे सेलेक्ट होते हैं, तो उसमें आपको टाइपिंग टेस्ट देना होगा। कुंडली देव करके एक सॉफ्टवेयर होता है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो उसमें आपको टाइपिंग देनी होगी। ठीक है, कुछ देखिए कुछ पद ऐसे थे जिसमें कि आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, सीधी भर्ती हो जाएगी, तो उनकी मेरिट लिस्ट मैं आपको अलग दिखाऊंगा और जिनमें टाइपिंग टेस्ट रहेगा उसकी जो मेरिट लिस्ट है वो अलग रहेगी। ठीक है, तो टाइपिंग टेस्ट जिनमें नहीं होगा वो आपका जैसे कि टेलीफोन ऑपरेटर हो गया, ठीक है, स्वागती हो गया और आपका पेशकर हो गया, रिकॉर्ड कीपर हो गया। ठीक है, इन विभाग इन पदों में आपका जो है टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा। जैसे कि एक कर संग्रहकर्ता है और आमीन हो गया, तो इन पदों में आपका जो है टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा लेकर। तो टोटल जो आपके 400, ठीक है, 500 के करीब आपके 520, ठीक है, 520 पदों में आपका क्या रहेगा, टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। जैसे कि आपके पद आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये इन पदों में आपका क्या रहेगा, टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, ये हैं आपके डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद और इसमें डाटा कम एंट्री ऑपरेटर के जो कुल पद थे उसमें आपका सभी में टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, इसमें लिखा है। ठीक है, ये अलग-अलग आपके यहाँ पे देख सकते हैं आपको। ठीक है, तो ये कुंडली देव जो सॉफ्टवेयर होता है उसमें आपको टाइपिंग करनी होगी और 4000 घंटा आपकी क्या होनी चाहिए कि डिप्रेशन में स्पीड होनी चाहिए। ठीक है, 4000 प्रति घंटा। ठीक है, तो ये आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि किन-किन जो मेरिट रहने वाली है वो किस प्रकार रहने वाली है। ठीक है, तो जो मैंने डाटा निकाला है तो काफ़ी लोगों से पूछ कर, ठीक है, कम से कम हज़ार से ज़्यादा ही बंदे मुझे मिले। ठीक है, जितने भी अभ्यर्थी मुझे मिले और कुछ जानने वाले थे, कुछ सोशल मीडिया से मिले और कुछ ऐसे पूछे। ठीक है, तो उनने अपना जो राय दी कि कितने नंबर में वो अपने को सेफ समझते हैं, तो वही मैं आपको बताऊंगा। और जो नॉर्मलाइजेशन, ठीक है, कुछ क्वेश्चंस इसमें डिलीट भी हुए थे और ज़्यादा क्वेश्चंस डिलीट नहीं हुए थे, लेकिन कुछ क्वेश्चंस के डिलीट होने के बाद क्या इफेक्ट पड़ेगा मेरिट लिस्ट में वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये जो कट ऑफ रहेगी उन अभ्यर्थियों के लिए रहेगी जिनका जो टाइपिंग का एग्ज़ाम नहीं होगा, टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, क्योंकि उसमें पोस्टें भी कम थी और कैंडिडेट भी ज़्यादा थे। तो उनको अगर जनरल कैंडिडेट हैं, अगर आपके पैंसठ प्लस हैं, ठीक है, पैंसठ से अबव हैं, तो आप अपने को सेफ समझ सकते हैं, ठीक है। इसी तरह ई डब्ल्यू एस में बासठ, फिफ्टी एट ओ बी सी में, एस सी में छप्पन, पचपन आपके एस सी में। तो जिसने भी मतलब जिन पदों में आपका जैसे कि टेलीफोन ऑपरेटर हो गया, कर संग्रहकर्ता हो गया, तो उनमें आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं है, तो उसकी जो मेरिट रहेगी वो ज़्यादा ही जाने के चांसेस है। एक चीज़ और आपको बता दूं, ठीक है, वीडियो का एग्ज़ाम भी है साथ, जो दोनों के रिज़ल्ट जो रहेंगे वो साथ आएंगे। तो पहले आपका क्या, आपका वीडियो का आएगा, क्योंकि वीडियो में ज़्यादा लोग सेलेक्ट होंगे, ठीक है, जिनका सिलेक्शन वीडियो में होगा उसके बाद आपका जो है कनिष्ठ सहायक का रिज़ल्ट आएगा। तो इस कारण से जो मेरिट रहेगी वो थोड़ी डाउन रहेगी, क्योंकि जो लोगों का सिलेक्शन वीडियो में हो जाएगा ग्राम विकास अधिकारी में, तो वो लोग वहाँ चले जाएंगे। तो इसी तरीके से आपकी मेरिट लिस्ट किसकी है, जिसमें आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं है, ठीक है। तो उसी तरीके से जिसमें टाइपिंग टेस्ट है तो उसकी मेरिट क्या रहने वाली, अगर आप जनरल हैं तो आप लोग, अगर आपके साठ नंबर बन रहे हैं तो आप लोग अभी से टाइपिंग की तैयारी कर लीजिए, ठीक है। साठ प्लस हैं तो आप लोग टाइपिंग की प्रैक्टिस करिए, ठीक है। उसी तरीके से महिलाओं का भी है, ठीक है, पचपन से ऊपर अगर आप हैं महिला में तो आप टाइपिंग टेस्ट ज़रूर दीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से ही आपका जो कनिष्ठ सहायक का मेरिट लिस्ट ज़्यादा हाई नहीं जाएगी, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत ही ग्रेजुएशन लेवल का आपका जो एग्ज़ाम था वो काफ़ी टफ था, ठीक है। मैंने खुद सारे ही सॉल्व करे थे, तो वो जो एग्ज़ाम था वो काफ़ी टफ था और सभी, ठीक है, ट्वेल्थ लेवल का एक रत्ती का भी मतलब कोई भी क्वेश्चन इसमें ट्वेल्थ लेवल के नहीं थे, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन के बाद इसमें पैंसठ तक आपकी जाने की उम्मीद है, ठीक है, जनरल कोटे की। ये मिनिमम कट ऑफ है, ठीक है, ये मत समझिएगा कि पैंसठ से ऊपर नहीं जाएगी, ठीक है। जो मिनिमम सिलेक्शन के लिए नंबर चाहिए होंगे आपको पैंसठ चाहिए होंगे, ठीक है। अगर आपके साठ आ रहे हैं तो आप लोग टाइपिंग की तैयारी करते रहिए। अगर कोई भी सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए और अपने Marks ज़रूर बताना कमेंट में, इससे थोड़ा क्लैरिटी आ जाएगी कि आप लोगों के कितने हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और कुछ लोग कह रहे हैं कि ठीक है रिज़ल्ट कब तक आएगा, तो रिज़ल्ट देखिए अभी आचार संहिता है, तो रिज़ल्ट का मान के चलिए कि अप्रैल, ठीक है, अप्रैल तक आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा और मई जून में आपका क्या हो जाएगा टाइपिंग टेस्ट। तो मई में आपको समझ के चलिए कि टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा, तो जुलाई तक आपकी ज्वाइनिंग या अगस्त तक आपकी ज्वाइनिंग हो पाएगी। तो लंबा प्रोसेस रहता है, तो अभी सिर्फ आपको आने वाले एग्ज़ामों के लिए प्रिपेयर रहना है। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।